जय चौथ माता। मैं एक चौथ व्रत का कथा सुनाने जा रही हूँ। इस कथा को सुहागने सुनते हैं और जो सुहागने सुने वो पूरी सुने, क्योंकि पूरा कथा सुनने में फल मिलती है और सुहाग अमर होती है, इसलिए कथा को पूरा सुनिए। सुहाग अमर होती है, पुत्रवर्ती होती है, धन लक्ष्मी का प्रवेश घर में होती है। एक बुढ़िया थी, एक बुढ़िया थी, उसका एक बेटी थी। तो वो बूढ़ी माता जो थी वो प्रतिदिन कार्तिक मास चढ़ने पर दरवाज़ा से लेकर बहुत दूर तक वो झाड़ू लगाती थी। अपने दरवाज़ा से दूर तक लेकर, जैसे संडक हो गया तो प्रतिदिन झाड़ू लगाती थी। और उसका घर के बगल में एक तालाब था, वहाँ तक वो झाड़ू लगाते जाती थी। और क्योंकि वो जो बूढ़ी माता थी वो प्रतिदिन गंगा स्नान जाती थी और गंगा स्नान जाती थी। और उसके साथ साथ जो बेटी थी, उसका जो बूढ़ी माता का बेटी थी, पहले के जुग जमाना में लोग बच्चे में शादी कर देते थे, बहुत बचपन में शादी कर देते थे, जो कि उसका याद भी नहीं रहता था कि मेरा शादी कब हुआ और कैसे हम ससुराल गए थे, इसका पता उसको नहीं रहता था। तो ठीक उसी तरह बुढ़िया माता के जो बच्ची थी उसका शादी हो चुका था और उसे पता नहीं था। तो जब बूढ़ी माता गंगा स्नान जाती थी तो ये जो लड़की थी बूढ़ी माता का, वो साथ में जाती थी। तो साथ में जाती थी तो वहाँ पर चार पांच औरतें बात कर रहे थे। गंगा माता के गंगा स्नान कर रही थी बूढ़ी माता, और वहाँ पे उसकी बेटी जो थी वो बैठी हुई थी। उसके पिता घर पर रहते थे तो वो नहीं रह पाती थी, अपने माता के साथ चली जाती थी तालाब के पास। तो बूढ़ी माता गंगा स्नान करने लगी और चार पांच औरतें बात कर रहे थे और वो बच्ची दस साल की थी। अब बात कर रहे थे कि कल तो करवा चौथ का व्रत है, तो कल तो कल का दिन जो है वो दिन भर पूरा उपवास रहेंगे, करवा चौथ का व्रत करेंगे, करवा चौथ का पूजा करेंगे। तो ये जो बच्ची सुनी तो वो कहने लगी अपने माता से कि माता, करवा चौथ व्रत क्या होता है? इन लोगों ने बात कर रहे थे कि करवा चौथ का व्रत होता है, करवा चौथ माता का पूजा होती है, चांद का पूजा होती है, ये सब क्या होता है? इसके माँ बोली, बेटी तालाब में तो हम गंगा स्नान कर लेते हैं, लेकिन हम मंदिर नहीं जा पाते हैं, क्योंकि सारे लोग मिलकर हमें मंदिर नहीं जाने देते हैं। तो हम किससे पूछें और कैसे पूछें इसके बारे में कि करवा चौथ का पूजा इस तरह से की जाती है, हमें नहीं पता है बेटी। ये जो माता थी वो बोली हमें नहीं पता है। तो ये जो लड़की थी वो कहने लगी कि जो सेठ जी हैं उनका घर में उनका बेटी थी और और अड़ोस पड़ोस के लोग थे जो बात कर रहे थे, तो हम उनके घर जाएंगे पूछने को लिए। ये बोली बेटी हम लोग हमको तो कोई भी अपना महल में नहीं जाने देते हैं, तो तू सेठ जी के महल में कैसे जाओगी और कैसे पूछोगी? ये लड़की बोली माता जी हम किसी तरह से हम पूछ लेंगे, कोई बात नहीं। ये जो लड़की थी वो सेठ जी के जाकर दरवाजे पर खड़ी हो गई। दरवाजे पर खड़ी हो गई तो सेठ जी का जब नज़र पड़ा तो कहने लगे कि तू मेरे दरवाजे पर क्यों दरवाजे पर क्यों आई हो? तू तो गरीब हो, तू कुलच्छनी हो, तेरे घर में तो कोई संपत्ति नहीं है और मेरे दरवाजे पे आकर सुबह सुबह क्या कर रही हो? ये लड़की बोली सेठ जी हम आपके दरवाजे पर आए हैं, आपका जो बेटी है उससे मिलने को लिए। बोली कि ठीक है बाहर ही खड़ा रहना, मेरी बेटी आके बाहर मिल लेगी, मेरे दरवाजे के अंदर मत आना। सेठ जी का बेटी आई और आकर और बोली क्या कहती हो? ये बोली बहन जी ऐसा है, आप करवा चौथ के बारे में बात कर रहे थे, तो करवा चौथ व्रत कैसे की जाती है हमें बताइए, और करवा चौथ का क्या महत्व है? ये बोले जो सेठ जी के बेटी थी वो बोली कि देखो बहन तू तो अभी बहुत छोटी हो और हम तो बहुत वर्षों से कर रहे हैं, इतना कम उम्र में तू करवा चौथ व्रत मत करो। ये बोली कि कौन लोग करती है और कौन लोग नहीं, ये मुझे बता दो। ये जो सेठ जी का बच्ची थी, बेटी थी, वो बोली कि ये सुहागन ही करती है और कन्या कुमारी भी करती है, लेकिन सुहागने अपने पति के लंबी आयु के लिए करते हैं और कन्या कुमारी जो करती है वो अपने अच्छा वर के लिए पूजा करते हैं। लेकिन ये जो व्रत है वो कार्तिक कृष्ण पक्ष चौथ को की जाती है और ये व्रत में चौथ माता का तस्वीर रखी जाती है और चांद का पूजा की जाती है। तस्वीर रख के रख के और गणेश जी का मूर्ति वहाँ पर रख के स्थापन करके और कलश रख के और कलश में जल भर के और कलश में अनाज भर के कलश बनाकर और कलश में जो है वो रोड़ी का टीका लगाई जाती है कलश में, और माता करवा का बिंदी लगाई जाती है, सिंदूर लगाई जाती है, मेहंदी लगाई जाती है, सारी श्रृंगार कर दी जाती है, जहाँ तक कि काजल भी कर देनी चाहिए माता को, सारा श्रृंगार रख के।
और सारा श्रृंगार चौथ माता के की जाती है और उन्हें चुंदरी चढ़ाई जाती है, फूल का हार पहनाई जाती है, कलश में भी फूल सजाई जाती है और पूरा सजाकर और वहाँ पर सारे प्रकार के मिठाइयाँ रखी जाती है, फल रखी जाती है। और पूजा जो करती है सुहागने कहीं दस बीस मिलकर करती है, कहीं पाँच मिलकर करती है, कहीं जिसके पास अकेली है वो अकेली भी पूजा करके और कथा सुनकर आरती करके कथा सुन के और जो भगवान चांद निकलती है तो चांद को पूजा की जाती है, चांद को चलनी से देखी जाती है, उसके बाद पति का चेहरा भी देखी जाती है। ये जो सेठ जी का बच्ची थी वो इस लड़की को सारी हाल करवा चौथ के व्रत में के बारे में बताए। जब बताए तो लड़की आई और बोली कि माता जी करवा चौथ का व्रत हम रखेंगे, हम जरूरी रखेंगे करवा चौथ का व्रत। हमें तो सेठ जी का बेटी बताई है कि करवा चौथ का व्रत इस प्रकार होती है, हम भी रखेंगे। वो जो लड़की थी वो करवा चौथ का व्रत रख ली। करवा चौथ का व्रत रख ली तो उसको माता कहने लगी कि बेटी हम तो तस्वीर नहीं ला पाएंगे क्योंकि मेरे पास उतना पैसा नहीं है, हम कहाँ से लाएंगे। ये जो लड़की थी वो बोली कि माता हमें तो वो सेठ जी का बेटी दिखाई है कि एक करवा चौथ का मा, चौथ माता का तस्वीर है, तो हम अपना कल पेंसिल से बना लेंगे कोई पेज पे और बना के माता को चौथ को पूजा करेंगे। आप तो कहते हैं कि भगवान जो है पंचदेवता हैं, कहीं भी रहते हैं वो प्राणी, कहीं उनका तो कोई जगह नहीं होता है, तो हम बना के और अगर जो पूजा कर लेंगे माता तो क्या होगा। और शंकर भगवान का एक पत्थर लाकर पहाड़ी से और गणे गणपति का स्थापन करके उनको पूजा कर लेंगे, तो उसमें क्या दिक्कत है। ये जो उसकी माता थी वो बोली ठीक है बेटी, अच्छा है, कोई बात नहीं। इसके पास जब अपना बक्सा खोली तो थोड़ा मोड़ा पैसे निकल गया, थोड़ा मोड़ा पैसे निकल गया तो वो पूजन का सामग्री बूढ़ी माता अपने बेटी को ला कर दे दी और बेटी को ला कर देकर और बोली कि लो तू अपना करवा चौथ व्रत पूरा करो। ये जो बेटी थी वो बहुत प्रेम से माता चौथ का तस्वीर बनाई अपने हाथों से और अपनी हाथों से बनाकर और माता चौथ का पूजा की। माता चौथ का पूजा की और पूरा श्रृंगार से सजा दी। जब पूरा श्रृंगार से सजा दी और सजाकर और तैयार कर दी तो जैसे लगा कि माता चौथ बोल रहे हैं, उस तरह से उनका पूरा सुंदरताई दिखने लगा, बहुत अच्छा दिखने लगा, इतना अच्छा लगने लगा, इतना अच्छा लगने लगा कि वो जो माँ थी वो देख कर चकमक हो गई और कहने लगी कि बेटी तू तो अपने हाथों से जिस तरह से माता चौथ का तस्वीर बनाई हो ये तो बाजार में भी इतना सुंदर माता चौथ का तस्वीर नहीं बिकता है, ये तो बहुत सुंदर है, सजा दी हो तो लग रहा है माता चौथ कि अब बोल चले, इनमें तो जैसे लगता है कि जान आ गया, माता चौथ प्रकट हो गए। ये जो लड़की थी, जब इनका चौथ माता का व्रत पूरा हुआ और भगवान से चांद माता का जब उगे तो ये पूजा करने लगी चांद माता का। चांद माता का पूजा करने लगी, पूजा करके आरती करके और अपना थाल रखी और थाल रखी तो व्रत खोलने के लिए सोची कि हम व्रत खोलेंगे, लेकिन व्रत खोलने से पहले हाथ जोड़कर और माता को ध्यान करने लगी कि हे माता, हम अनजान थे, मेरी माँ को तो कोई मंदिर नहीं जाने देते हैं, इसलिए हम कोई मंदिर नहीं जाते हैं, मंदिर का बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं। मेरी माँ तो सिर्फ गंगा स्नान करती है और कोई पूजा पाठ ऐसे हाथ जोड़ के कर लेती है, इसलिए आपका तो पूजा अपने हाथों से तस्वीर बनाकर किए हैं, लेकिन हम हाथ जोड़कर भी आपका नमन करना चाहते हैं और मुझ पे कृपा कीजिए। ऐसा करके और वो जो लड़की थी वो अपना भगवान के नाम ले लेने लगी, माता करवा चौथ के नाम ले लेने लगी और कहने लगी कि माता मुझे सुहागन रहने का आशीर्वाद दीजिए और पुत्रवर्ती रहने का आशीर्वाद दीजिए। करवा चौथ माता जो थे ओ इसका आँख मूंदते ही माता प्रकट हो गए। करवा चौथ माता प्रकट हो गए और प्रकट होकर कहने लगे, पुत्री तुम मांगो, जो भी मांगोगी वो तुझे हम खुशी खुशी देंगे, पांच वरदान मांग लो, हम तुम्हारा पांच वरदान को पूरा कर देंगे। ये जो लड़की थी बुढ़िया का बेटी, वो कहने लगी, माता मुझे तो वरदान मांगना ही नहीं आता है, क्या वरदान मांगूं, मुझे कोई पता नहीं इसके बारे में, हम कैसे वरदान आपसे मांगूं। ये चौथ माता कहने लगी कि माँ बेटी तू मांगो वरदान, हम तुम्हें वरदान देंगे, तुम्हें जो भी मांगना है वो मांग लो, हम तुम्हें देंगे। कहने ये जो लड़की थी वो थोड़ा सा भगवान के ध्यान करते करते और कहने लगी कि हे चौथ माता, मेरी माता जो है, माता का दरवाजे पे किसी चीज़ का कमी ना हो, सारी सुख मेरी माँ देखे, इसका कोई खुशी भी ना कमी हो, और मुझे सुहागन रहने का वरदान दे दीजिए, हम सुहागन ही रहें, मेरा सुहागन ही जिस दिन मेरा मृत्यु हो उस दिन मेरे पति का कंधे पे मेरा अर्थी जाए और मैं पुत्रवर्ती रहूं, मेरे घर में किसी चीज़ का कमी ना हो, और जब भी चौथ व्रत करूं तो आपका दर्शन पाऊं, आपका दर्शन जब हम करें तो दर्शन पाकर और मैं अपना व्रत खोले। ये चौथ माता बोले, ठीक है बेटी, तेरा ये वरदान हम पूरा करेंगे, लेकिन जिस लगन से तूने आज की हो उसी लगन से तू सारा दिन पूजा करना, तुम्हारा किसी चीज़ का कमी नहीं होगा। ये जो बुढ़िया थी और बुढ़िया का बेटी एक झोपड़ी लगाकर रहती थी, इसको एक झोपड़ी था, वही झोपड़ी में अपना पूजा कर रही थी करवा चौथ माता के। और वही झोपड़ी में करवा चौथ माता आए और इस बुढ़िया को बेटी को दर्शन दिए। जब बुढ़िया को बेटी को दर्शन दिए, बुढ़िया को बेटी वरदान मांगी तो सारी वरदान इसको चौथ माता पूरा कर दिए, सारी वरदान पूरा कर दिए। और पूरा करके और बोले ठीक है, अब हम तुम्हारे दरवाजे से जा रहे हैं, तुम जिस लगन से की हो उसी लगन से चौथ माता का पूजा करना। ऐसा कह के और चौथ माता चले गए। जब चौथ माता चले गए और ये जो बुढ़िया का बेटी थी वो चौथ का व्रत पूरा करके व्रत खोली, भोजन की और भोजन करके माँ बेटी दोनों जागरण की, पूरी रात जागरण की। और जागरण करके और जब सुबह हुआ तो माँ बेटी को लगा नींद जैसा, तो नींद जैसा लगा तो माँ बेटी दोनों कुछ देर के लिए सो गई, कुछ देर के लिए सो गई। और जब सो कर उठ रही है तो देख रही है कि जो उसका झोपड़ी था वो बहुत सुंदर महल बन चुका था। इसे तो बहुत चकित हुआ कि हाँ, मेरा महल इतना सुंदर बन गया, ये तो अजीब आज है हो गया कहानी, ये महल मेरा कैसे बन गया। सुबह उठी और सुबह उठकर जब देखी तो पूरा चकित हो गई। बाहर निकली तो सारे लोग कहने लगे कि अरे बुढ़िया का रातों रात इतना सुंदर महल कैसे हो गया। वहाँ का जो राजा थे, राजा का पता चला कि बुढ़िया का बहुत सुंदर महल बन गया है अचानक। जो राजा थे, जो सेठ थे, वो आए और बुढ़िया और को और उसके बेटी को दोनों को हाथ पकड़ के घर से निकाल दिए और उसका जो मकान था, महल था, वो अपना लिए, अपना लिए और कहने लगे कि इसमें तुम्हारा रहने का कोई हक नहीं है, तू नीची जाती हो, तुम्हें इसमें महल में तो राजे लोग रहते हैं, राजे महाराजा रहते हैं, सेठ सेठाइन रहते हैं, और तू मेरी इस महल में कैसे रह सकती हो? नहीं, तुम्हारा, तूने तो किसी के पास से धन चुरा कर लाई हो और यह महल, महल रातों रात बना ली हो। ऐसा कह के और दोनों को घर से निकलवा दिए। जब दोनों को घर से निकलवा दिए तो दोनों रोती रोती जा घर से बाहर हो गई और घर से बाहर होकर और किसी सुनसान जगह पर जाकर और रोने लगी, रोने लगी। जब रात हो गया, रात हो गया तो जो बेटी थी वो कहने लगी कि हे करवा चौथ माता, हम तो आपका बहुत खुशी से व्रत किए थे और आपने तो मुझे धन दिए, मुझे ये नहीं पता था कि आप मुझे धन देंगे और मुझे घर से बेघर होगा जाए हो जाएंगे हम, मुझे होना पड़ेगा घर से बेघर। हम तो झोपड़ी में ही सुखी जीवन बिता रहे थे, यदि ऐसा होगा तो आपका पूजा कौन करेगा। भला हम इतने लौ से किए, लेकिन आज ने तो आज तो हमें सेठ निकाल दिया घर से। ऐसे करके और पूरा माता का ध्यान करने लगी, शंकर भगवान का ध्यान करने लगी और गणपति का याद करने लगी, माता पार्वती का याद करने लगी। जो माता चौथ थे वो राजा के पास गए, सेठ के पास सोए हुए राजा को सपने में गए और जाकर कहे कि वो जो है वो बूढ़ी का बेटी, उसका चौथ व्रत का पुण्य मिला है, वो चौथ व्रत की है, बहुत लगन से की है, उसके पास कुछ भी नहीं था, उसके बाद भी चौथ व्रत की है और उसका हम धन दिए हैं। यदि तुमने उसका मान मर्यादा के साथ घर में वापस नहीं लाओगे, उसका महल नहीं दोगे, तो तुम्हारा राज को नष्ट कर देंगे, तुम्हारा बेटा का मृत्यु हो जाएगा, तुम्हारा भी मृत्यु हो जाएगा, तुम्हारा राज जो है वो विनाश हो जाएगा, हम तुम्हारा खुशी को छीन लेंगे, बर्बाद कर देंगे, नहीं तो उसका सारी महल जो है वो मान्यता से उसका लौटा दो। राजा को सपन टूटा तो देख रहे हैं कि अरे हम सपना ऐसा देख रहे थे। अपने मंत्री से बोले कि मंत्री जी हम तो सपने में ऐसा देखे हैं, वो बुढ़िया कहाँ गई होगी, कहाँ खोजें। सुबह हुआ तो अपने सैनिक को बोले कि जाओ बुढ़िया को ले लाओ और उसके महल में उसको जगह दे दो, और जो भी महल में लोग रह को रख दिया है सारे लोग को खाली कर दो और बुढ़िया का उसका प्रवेश कर दो महल में, वो अपना महल में रहेगी, नहीं तो मेरा राज विनाश हो जाएगा, मेरा खुशी छीन जाएगा, मेरे पास कुछ भी नहीं रहेगा। और बुढ़िया को अपना सैनिक से मंगवाए और सैनिक से मंगवा कर और बोले कि तूने क्या की थी कि तुम्हारा इतना धन प्राप्त हुआ। ये राजा से बताई कि राजा साहेब आपको बेटी ने हमें बताई थी कि तूने चौथ माता को पूजा करो तो तुम्हारा सुहाग अमर रहेगा, और वही चौथ माता का हम पूजा किए तो हमें भग माता चौथ दर्शन दिए और वरदान मांगने को बोले। जब हमें वरदान मांगने को बोले तो हम वरदान मांगे तो माता चौथ के कृपा से मेरा महल बन गया और सारी सुख मिला। और माता को हम बोले थे कि मेरी माँ को सारी सुख मिलनी चाहिए, मेरे पिताजी को सारी सुख मिलनी चाहिए, तो मेरे माता को सारी सुख माता चौथ दिए हैं। राजा ऐसा सुनकर बहुत प्रसन्न हुए और प्रसन्न होकर और कहने लगे कि भाई जितने लोग हैं सब कार्तिक गंगा स्नान करो का और स्नान करके और चौथ व्रत करो। चौथ व्रत जो है वो बहुत धार्मिक व्रत है, सुहागनों के लिए बहुत खुशहाली पर्व है, इसे मनाना जरूरी है, इसे जरूरी मनाइए।
गुरु भाई बहना, चौथ व्रत जरूरी करनी चाहिए सुहागनों को। ये कि ये जो व्रत है सुहागन के लिए है और इसे सुहाग अमर होती है। माता लक्ष्मी प्रसन्न होते हैं और चौथ माता सब कुछ देते हैं घर में। जैसे उस कन्या पे चौथ माता दया किए, उसी तरह सब पे अपना दया बरसाते हैं, सब पे अपना कृपा करते हैं और सबको सब कुछ देते हैं। जैसे उसका पांच पांच वरदान में पूरा किए सब कुछ, उसी तरह सबको माता चौथ लालसा को पूरा करेंगे। धन्यवाद।